ओम नमस्षिवाय हर हर महादेव हमारे चैनल स्रीशिवाय में आपका स्वागत है तो दोस्तो जेश्ट मास की सुकल पक्ष की एकादसी को निर्जला एकादसी कहते हैं निर्जला एकादसी व्रत को धार्मिक मानिताओं के अनुसार बहुत ही महत्वपुन माना जाता है इस व्रत को करने से सभी कस्ट दूर होते हैं और भगवान विश्णू सुक और संपन रहने का आसिरवात देते हैं तो दोस्तों आईए जानते हैं कब है निर्जला एकादसी और इसकी पूजाविदी निर्जला एकादसी पूरे साल की 24 एकादसियों में सबसे प्रमूख मानी जाती है धार्मिक दरश्टी से सारवधिक महत्वपुन निर्जला एकादसी जेस्ट मास के सुकल पक्ष की एक इस साल यह एकादसी 31 मई को मनाई जाएगी इस एकादसी वरत को करने से सभी कस्टों से मुक्ति मिलती है इस दिन जरुरत मन लोगों को दानपुर्ण करने का विशेश महत्व होता है इस दिन परिवार की सुख सम्रद्धी और खुशहाली लिए निर्जला वरत रखा जाता ह यह वरत अधिकतर महिलाये करती है तो आईए आपको बताते हैं निर्जला एकादसी का महत्व क्या है निर्जला एकादसी को लेकर यह मान्यता है कि अगर आप पूरे साल एक भी एकादसी वरत नहीं करते हैं और निर्जला एकादसी वरत करते हैं तो आपकी संपूर्ण ए आयू और मोक्ष की प्राप्ती होती हैं आईए अब जानते हैं निर्जला एकादसी वरत की पूजाविधी निर्जला एकादसी के दिन सुबह सूर्य उदय से पहले ही उठकर इस्नान कर ले और मन ही मन भगवान विश्णु का इस्मरंड करते हुए वरत करने का संकल्प ले पूजा घर को गंगा जल छीट कर पवित्र कर ले लकडी की चोकी पर साफ पीले रंग का वस्त्र भिछाए और उस पर भगवान विश्णु की तस्वीर स्थापित करे भगवान विश्णु को पीले रंग का वस्त्र अर्पित करे अगर आपके पास वस्त्र नहीं है तो प पीले रंग का गमशा भी रख सकते हैं, पूजा के बाद यहां गमशा किसी जरुरत मन को दान कर दे, भगवान विश्णू की पूजा में पीले रंग के चावल, पीला फूल और पीले फल भी शामिल करे, विधी विधान से निर्जला व्रत की पूजा करे और उसके बाद लक्ष्मी नारायंड की क्रपा प्राप्त करने के लिए तुलसी जी का पूजन अवश्य करना चाहिए, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसे आप अगर एका दसी पर तुलसी जी पर बान देते हैं, तो इससे आपको भग पान विश्नु और माता लक्ष्मी आपके उपर असीम क्रपा वरसाएंगे, धन धान्य सुक समरदी से आपकी जोली भर देंगे, तुलसी तो सब लगाते हैं, लेकिन इस बार इस उपाय को बहुत कम लोग जानते हैं, तुलसी के नीचे बांदे यह एक चीज, मा तुलसी क मिलता है ढेर सारा आसिरवाद, माता लक्ष्मी होती है आकरशित, घर में नहीं आते कष्ट, तुलसी का पोधा अगर आपके घर में लगा है, तो यह आपके परिवार के लिए बहुत ही लाबकारी है, तुलसी के पोधे में देवी लक्ष्मी का निवास माना जाता है, और नियमित रूप से तुलसी माता का पूजन करने से मा लक्ष्मी का आसिरवाद सदेव आपर बना रहता है, अक्सर लोग जाने अंजाने में यह गलती करते हैं, तुलसी मा की पूजन तो करते हैं, लेकिन चुनरी नहीं उड़ाते, ऐसा करने से फलो की प्राप्ती नहीं होत मा तुलसी भी नाराज हो जाती है, सास्तरों के अनुसार जिस घर में तुलसी मा को चुनरी उड़ा कर रखा जाता है, और उनकी पूजा की जाती है, उस घर में सदेव मा लक्ष्मी का वास होता है। तुलसी का आसिर्वा सदेव आप पर बना रहता है ध्यान रहे मा तुलसी को कभी भी नीली काली या सफेद असुब रंग की चुनड़ी न उड़ाए एसा करने से मा तुलसी के साथ मा लक्षमी भी नाराज हो जाती है जै मा लक्षमी नारायन हरहर महादेव